नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का और आप देखना शुरू कर चुके हैं the legal Indian channel. दोस्तों, आज हम एक कहानी के बारे में बात करेंगे, एक केस के बारे में बात करेंगे। इसमें जितने भी लीगल कॉम्प्लेक्सिटीज है उसको मैं निकाल करके फेंक दूंगा बाहर और आपको कहानी सुनाऊंगा। क्या है केस? केस इस तरीके का है कि एक व्यक्ति कोर्ट में जाता है और कहता है कि JUDGE साहब, मुझे एक वर्जिन लड़की चाहिए थी और ये जो लड़की जिससे मेरी शादी हुई है वो वर्जिन नहीं थी, इसीलिए मेरी शादी को खत्म कर दिया जाए। वर्जिन का मतलब होता है कुंवारी, मतलब जो कभी अपनी जिंदगी में सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं किया हो। इस पिटीशन में कहा गया है कि हमें वर्जिन लड़की चाहिए थी। क्या होता है इस केस में, क्या पूरा स्टोरी है, इसको समझते हैं और किस तरीके से मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने इस केस को डील किया है इसको जानने का प्रयास करते हैं। हुआ यूं कि एक व्यक्ति की शादी हुई और शादी होने के बाद आराम से वो अपनी जिंदगी चलाने लगे जैसे चलाते हैं। उसके बाद एक दिन पता चलता है कि वो लड़की जिससे उनकी शादी हुई है वो पहले से ही शादीशुदा थी और ये बात इस व्यक्ति को नहीं बताया गया था। पिटिशनर कोर्ट में कहता है कि ये लड़की पहले से ही शादीशुदा थी और इसकी जानकारी मुझे नहीं दी गई थी। यदि मैं जानता तो मैं शादी नहीं करता। मुझे तो एक वर्जिन लड़की चाहिए थी जो पहले से कभी सेक्सुअल इंटरकोर्स ना किया हो। अब इसकी शादी हो रखी थी तो जाहिर सी बात है सेक्सुअल इंटरकोर्स इन्होंने पहले करा होगा। अब मुझे पता चल रहा है कई साल बाद, अब मुझे इसके साथ नहीं रहना। क्यों? क्योंकि मेरा जो कंसेंट लिया गया है शादी करने का, वो कंसेंट फ्री कंसेंट नहीं है। फ्री तब होता जब हमें इसकी जानकारी होती, और ये जब छिपा लिया गया मुझसे तो मतलब मेरा जो कंसेंट है वो कहीं ना कहीं गलत तरीके से, फ्रॉड तरीके से लिया गया है और इसीलिए इस शादी को खत्म कर दिया जाए। चलिए मैं एक पैराग्राफ पढ़ने का प्रयास करता हूं ताकि आप इसको कोरिलेट कर पाएं और संक्षेप में हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। It was averred by the respondent husband that after the marriage between the parties on this, the respondent husband came to know that the appellant wife was already married to one this this this, किसी का नाम है। This person had died prior to the marriage of the parties. उसकी मृत्यु हो गई थी पहले ही, उसके बाद ही शादी की। But fact remains the same. अरे पहले शादी हुई होगी तो वर्जिन तो नहीं है अब। तो फिर कहता है it was further averred by the respondent husband that the fact of her marriage with this person was suppressed by the appellant wife. Wife ने उसे सप्रेस कर दिया, छुपा लिया। And that the respondent husband agreed to marry her believing that she was a virgin. It was averred by the respondent husband that the appellant wife, by suppressing from him the aforesaid fact, has exercised fraud on him. Fraud किया और इसीलिए इस शादी को खत्म कर दिया जाए। बहुत सारे आर्गुमेंट्स हुए। वाइफ ने कहा जी मैंने फ्रॉड व्रॉड कुछ नहीं किया, मैंने तो बता दिया था इनको, इनको बता दिया था, उसके बाद मेरी शादी हुई है। फिर जब ट्रायल कोर्ट में एविडेंसेस हो रहे थे तो वहां पे वाइफ ये कहती है कि इनको पता था ये बात। फिर वहां पूछा गया कैसे पता चला जी, तो उन्होंने कहा कि अरे पड़ोसी वालों ने बता दिया था। एक जगह यह कह रही है कि मैंने खुद बताया, दूसरा जगह यह हो रहा है कि पड़ोसी वालों ने बताया। कंफ्यूजन क्रिएट हो गया और ट्रायल कोर्ट ने यह माना कि भाई ये जो शादी है वो फ्री will say नहीं हुई है, इसे VIRGIN WIFE चाहिए थी, आप पहले से शादीशुदा थे, तो भाई ये चीज बताया नहीं इसको, तो ये तो फ्रॉड है इस पे। फिर मैटर हाई कोर्ट चला गया। हाई कोर्ट तमाम आर्गुमेंट्स को सुना और उसके बाद डिसाइड ये करा कि भाई जो ट्रायल कोर्ट किया है वो बिल्कुल सही है, मतलब ये शादी जो है वो खत्म हो जानी चाहिए। क्यों? क्योंकि इसमें मटेरियल फैक्ट को छिपाया गया है और इसीलिए हाई कोर्ट ने इस मैरिज को खत्म कर दिया। चलिए हम पढ़ते हैं क्या है हाई कोर्ट का ऑब्जर्वेशन, लास्ट पैराग्राफ में पढ़ते हैं। बहुत सारे आर्गुमेंट्स हैं, संक्षेप में हम बात करेंगे, और किसी को यदि इच्छा है कि पूरा जजमेंट वो पढ़े तो उसका लिंक मैं नीचे छोड़ दूंगा, आप आराम से पूरा जजमेंट पढ़ लेना ताकि क्लैरिटी आ जाए। आज भी ये केस लॉ फैकल्टी दिल्ली यूनिवर्सिटी में Family Law में पढ़ाया जाता है। चलिए देखते हैं लास्ट पैराग्राफ। हाई कोर्ट ये लिखता है कि it is therefore clear from the above that the appellant was married from before and was a widow at the time of her marriage with the respondent was a material fact. It was not disclosed by the appellant to her husband, respondent. The suppression of material fact as above would amount to exercise of fraud. ये fraud है। It may be noticed in the above context that in view of section this, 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 मैं legal complexity में नहीं जा रहा, छोड़िए उसको। Contract Act to constitute fraud, it is not essential that there should be any misrepresentation by express words. कोई जरूरी नहीं है कि express words हो तभी फ्रॉड होगा, जरूरी नहीं है किसी चीज का कंसीलमेंट हुआ वो भी फ्रॉड होगा, कोई किसी बात को छिपा लिया ये भी फ्रॉड होगा, जो उसे बताना चाहिए था ये भी फ्रॉड होगा। फिर हाईकोर्ट कहता है it also appears from the facts and circumstances of the case that it was the obligation and duty of the appellant to have intimated and apprised the respondent husband about her earlier marriage. पहले की शादी के बारे में बताना चाहिए था। She has failed to do so. Fail हो गई, उन्होंने बताया नहीं, जानबूझ करके नहीं बताया। The respondent husband has stated that had he known that the appellant was married from before, he would not have entered into wedlock with the appellant. It is therefore clear that the suppression and active concealment of the fact of her earlier marriage and she being a widow would amount to material misrepresentation. In view of the above, the appellant is entitled to a decree of nullity under section this, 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 as has been prayed by him. The impugned decree granted as above by the trial court is therefore justified. There is no substance in this appeal. It is accordingly dismissed. तो इस केस को फाइनली डिसमिस कर दिया गया हाई कोर्ट के द्वारा कि भाई जो ट्रायल कोर्ट का फाइंडिंग था, जिसमें ट्रायल कोर्ट ने यह पाया कि भाई आपने छुपाया है, आपको बताना चाहिए था, इसीलिए शादी को मैं खत्म करता हूं, बिल्कुल सही किया, आपने बताया क्यों नहीं इसे, इसे VIRGIN WIFE चाहिए थी तो आप तो वर्जिन है नहीं, फिर कैसे होगा। और ये केस में फाइनली इस मैरिज को खत्म कर दिया गया। इस तरीके के बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग केसेस हैं, इसके लिए आपको लॉ पढ़ना पड़ेगा। जब आप लॉ पढ़ेंगे तो एक से एक केसेस आते हैं, सोसाइटी में क्या चल रहा है, क्या तांडव हो रहा है, ये एक वकील को पता होता है। क्यों? क्योंकि जब आप खुद से इसे संभाल नहीं पाते हैं तो आप वकील के पास जाते हैं और वकील को सब कुछ पता होता है कि सोसाइटी किधर जा रही है, क्या चल रहा है, नौयुवक किधर जा रहे हैं, किसको कैसी वाइफ चाहिए, किसको कैसा हस्बैंड चाहिए, सब कुछ पता होता है। किसके घर में चाय नहीं बनाने के कारण मैटर कोर्ट में आ गया डिवोर्स के लिए, सब कुछ पता होता है। सिर्फ यही केस नहीं, हमारे पास भी कई सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें आजकल तो मैट्रिमोनियल साइट्स का जमाना है, लोग शादी वहां पे डाल देते हैं, अपना सारा इंट्रोडक्शन, सारा बायोडेटा डाल देंगे, लड़की लड़के वाले दोनों मैच कर जाएंगे, फिर उसके बाद बातचीत शुरू हो जाएगी।
परिवार वालों का पता नहीं चलता किसका कैसा परिवार है। पहले के जमाने में पूरा हर चीज एक एक चीज देखा जाता था, आजकल नहीं होता। तो इससे क्या हो रहा है, फ्रॉड ज्यादा हो रहे हैं। जिसको लिखा जाना चाहिए था विडो है, वो विडो लिखेगी नहीं वहां, और इस वजह से क्या होता है, शादी हो जाती है। और जब शादी हो जाती है तब कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, और जब कॉम्प्लिकेशंस आते हैं तो केसेस हमारे पास आते हैं। जब केसेस आते हैं तो इसी तरीके के जजमेंट्स आपको मिलेंगे। बहुत ज्यादा फ्रॉड आजकल ऑनलाइन वेबसाइट पे, जहां पे मैरिज का प्रपोजल ट्रांसफर होता है, कम्युनिकेशन एक से दूसरे के बीच में, यहां पे हो रहा है, और उसके बाद लोग बेवजह ये लीगल कॉम्प्लेक्सिटीज में फंस रहे हैं। यदि आप पहले से शादीशुदा हैं या थे तो उसको आप क्लियरली मेंशन कीजिए। मेरे पास भी एक केस था जिसमें लड़की ने पहले लिख लिया था नेवर मैरिड, बट उन्होंने पहले से शादीशुदा थी, शादी कर रखी थी, दोबारा शादी हुआ, पांच साल बाद पता चला, फिर से केस हुआ। तो मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स अननेसेसरली अराइज नहीं हो, इसीलिए जरूरी है कि आप तहकीकात करें और फिर फ्री कंसेंट से शादी करें। कोई दिक्कत नहीं है, कोई जरूरी नहीं है कि VIRGIN WIFE ही चाहिए। आज के डेट में यह कहां तक उचित है वो आप खुद मूल्यांकन करेंगे, लेकिन जो फैक्ट है, जो लीगैलिटी है, वो ये है कि यदि आपने पहले से शादी कर रखी है या फिर आप वर्जिन नहीं हैं तो आप बता दें उसे, क्या फर्क पड़ता है। नहीं बताएंगे और बाद में पता चलेगा तो इसी तरीके के केसेस आते रहेंगे और आपकी जिंदगी तबाह हो जाएगी। आशा करता हूं कि इस छोटे से जानकारी से आपको जरूर कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि ऐसा है तो आप इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरीके का ऑथेंटिक लीगल इंटरेस्टिंग जानकारी आपके डोर स्टेप तक मैं हमेशा पहुंचाता रहता हूं। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार।